पिर से बरसातों का मौसम आ गया सेतंबर का पहला हफता है और इस वक्त हम सब लोग जानते हैं कि डेंगू के मच्छर कितने ज्यादा पैदा होने शुरू हो जाते हैं तो अपने को दिल्ली को अपने परिवार को डेंगू से बचाना हैं और जैसे पिछली बार हम सब लोगोंने मिलके एक कैम्पेंच छेडा था अभियान छेडा था दस हफ़ते दस बजे दस मिनट हर रविवार डिंगू पे वार इस बार भी अपने को यह अभियान छेड़ना है पिछली बार दिल्ली के दो करोड लोगों ने मिलके हम सब लोगों ने मिलके दिल्ली में एक भी डिंगू के वज़े से मौत नहीं होने दिये यह एक बहुत बड़ा चीव्मेंट था हम सब का और केवल लगबग 14-1500 केस जिंगू के हुए थे जिबकि पहले कुछ साल पहले तक 14-14-15-15000 केस हुआ करते थे तो इस बार भी अपने को पिछली साल की तरह आज पहला रविवार है अगले 10 रविवार तक हर रविवार को 10 बजे 10 मिनट में आप अपने घर में जहां-जहां साफ पानी कठा है उसको उंडेल दो और उसके पानी बदल दो हफते में एक बार कर लो तो हम अपने आपको दिल्ली को अपने परिवार को डेंगो से बिचा सकते हैं मुझे पूरी उमीद है विश्वास है कि जैसे पिछली बार आप सबने पार्टिसिपेट किया था और दिल्ली को डेंगो से बिचाया था इस बार भी आप उसी तरह से कुछ मीडिया में मैं पढ़ रहा था कि बेड्स अस्पतालों के अंदर बेड्स बढ़ गए हैं दिली के अंदर बेड्स की कमी नहीं है टोटल 14,000 बेड्स हैं करोना के अभी 5,000 बेड्स भरे हैं आपकी जानकारी के लिए बता दो इन 5,000 बेड्स में से लगबग 16-1700 बेड् जो हार के मरीज़ों के अपने देश के दूसरे देश के अंद्य हिस्सट से जो हमारे भाई बहन आया है दिली बिमारों के 16-1700 वो हैं तो डिली के अपने मरीज 3300 ही हैं 3,300 के बीच में पिछले 2,5 महीने से इतनी मरीज हैं मरीज नी बढ़ रहे है दिली के तो उसकी चिंदा मत कीजिये नंबर ज्यादा आ गए मान लीजे 2900 पेशेंट हैं लेकिन मरीज भी नी बढ़ रहे हैं देथ भी नी बढ़ रही लोग बिमार होके ठीक हो रहे हैं बस हमने टेस्टिंग डबल कर दी इसलिए जादा लोगों को इडेंटिफाई कर पा रहे हैं तो ये मत सोचिए कि दिल्ली में स्थिती खराब हो गया और मरीजों की संख्या स्पतालों में बढ़ रही है पूरे देश भर से आज दिल्ली के अंदर लोग अपना इलाज कराने के रहा रहे है ये खुशी की बात है पूरे पांच साल में दिल्ली सरकार ने दिल्ली के अंदर स्वास विधाएं इतनी अच्छी कर दिया है एस्पिताल इतने अच्छे कर दिये, महला क्लेनिक इतने अच्छे कर दिये, आज पूरे देश के लोग अपना इलाज कराने दिल्ली के अंदर आते हैं, पूरे देश के लोगों को दिल्ली के स्वास सेवाओं के उपर भरोसा है, आपके सब के लिए दिल्ली के लोगों के लिए गर्व की बात है हम दिल्ली के लोग पूरे देश के लोगों कोई सेवा करने का हम लोगों को मौका मिल रहा है हमारे लिए बहुत गर्व की बात है और आप बेड की चिंता मत करना बेड सफिशन्ट कॉंटिटी में है और अगर बाई चांस कमी भी पड़ेगी उसका भी मैंने पूरा प्लान बनाया मैं पिछले दो-तिन दिन में स्वास्ति मंत्री जी के साथ मेरी कई मीटिंग हुई है उसका भी पूरा प्लान बनाया अगर जरूरत पड़ेगी उसको भी बढ़ा लेंगे